नमस्कार, मैं वैशाली, मेरे इस यूट्यूब चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं बना रही हूँ मक्के के आटे का हलवा। नॉर्मली हम मक्के के आटे की रोटी तो बनाते ही हैं। मेरे चैनल पर मैंने इसके आलू के पराठे भी बनाए हैं, चीला भी बनाया है जो बहुत टेस्टी लगता है। पर आज मैं बना रही हूँ हलवा जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। और मक्के का आटे का हलवा इतना टेस्टी लगता है कि सूजी के हलवे को भी ये टक्कर देता है। अगर आप बना के देखेंगे तो आपको यकीन होगा कि ये बहुत ही टेस्टी लगता है। मक्के के आटे का हलवा बनाने के लिए मैंने एक Cup मक्के का आटा लिया हुआ है, आधा Cup मैंने चीनी ली हुई है। चीनी आप अपने पसंद के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। और लगभग तीन से चार चम्मच देसी घी लिया हुआ है। देसी घी में ही इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। हलवे में मैं डाल रही हूँ नारियल के कतरन, जिससे फ्लेवर बहुत ही बढ़ जाता है हलवे का। दस से बारह दाने मैंने किशमिश के लिए हुए हैं, सात से आठ मैंने बादाम ली हुई है, तीन हरी इलायची ली हुई है। इलायची से तो हलवे का फ्लेवर बहुत ही बढ़ जाता है। तो शुरू करते हैं मक्के का आटे का हलवा बनाना। तो यहाँ पर मैंने कढ़ाई रख दी है, धीमी आंच पे गैस ऑन कर दिया है। तो अब मैं इसमें तीन चम्मच देसी घी डाल रही हूँ, एक चम्मच मैं बाद में डालूंगी। तो ये देखिए घी मेल्ट हो चुका है। तो अब मैं इसे मक्के का आटा डाल देती हूँ और लगातार चलाते हुए धीमी आंच पे हमें मक्के के आटे को भूनना है। तो ये देखिए धीमी आंच पे मैंने मक्के के आटे को लगभग चार से पाँच मिनट भून लिया है। बहुत ही अच्छी खुशबू आने लगी है और हल्का सा कलर भी चेंज होने लगा है। खुशबू आने लग जाए, हल्का सा कलर चेंज हो जाए तो इसका मतलब ये है कि आटा अच्छे से भुन चुका है। तो अब मैं इसमें बचा हुआ एक चम्मच देसी घी डाल दूँगी। तो ये देखिए एक चम्मच मैंने घी डाला था, तो अच्छे से और मिक्स कर देती हूँ और मैं इसे थोड़ा देर भूनूंगी, थोड़ा सा कलर और चेंज करेंगे। तो ये देखिए लगभग सात से आठ मिनट हो चुके हैं, मैंने मक्के के आटे को अच्छे से भून लिया। बहुत ही अच्छी खुशबू भी आने लगी है और कलर भी इसका चेंज हो चुका है। तो मैंने एक Cup यहाँ पर मक्के का आटा लिया हुआ था, तो अब मैं इसमें दो Cup पानी डालूंगी। मक्के के आटे के हलवे में आपको ये नाप याद रखना है कि अगर आपने एक कटोरी मक्के का आटा लिया हुआ है तो आप दो कटोरी इसमें पानी डालें। और पानी मैंने इसमें गर्म करके डाला है और बहुत ही जल्दी से फूल भी जाता है जिससे ये। तो ये देखिए हलवे में डालने के लिए मैंने दो Cup गर्म पानी कर लिया था। तो आटा अच्छे से भुन चुका है, तो मैं अब गर्म पानी इसमें डाल दूंगी। इससे ये होता है कि हमारा प्रोसेस जल्दी हो जाता है। आटा भी अच्छे से गर्म है, उसमें जैसे ही गर्म पानी डालूंगी तो बहुत ही बढ़िया तरीके से ये फूल भी जाता है और बहुत ही जल्दी से तैयार भी हो जाता है। तो अब मैं पानी डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर दूंगी और चार से पाँच मिनट के लिए ढक दूंगी, बिल्कुल धीमी आंच पे गैस करके। तो ये देखिए लगभग चार से पाँच मिनट हो चुके हैं। हमने जो पानी डाला था ये देखिए पूरी तरह उसमें से पक चुका है, बहुत ही बढ़िया सॉफ्ट हो गया और बहुत ही अच्छा कलर भी दिखाई दे रहा है हलवे का। तो अब मैं इसमें चीनी डाल दूंगी और चीनी डालने के बाद में अच्छे से मिक्स कर दूंगी। अब जो चीनी की चाशनी छूटेगी वो अच्छे से पक जाए तो हम ढक करके धीमी आंच पे पकने देंगे।
तो ये देखिए पाँच से छः मिनट हो चुके हैं। चीनी भी बहुत ही अच्छे से हलवे में एब्जॉर्ब हो चुकी है। बहुत ही बढ़िया हमारा हलवा दिखाई दे रहा है मक्के के आटे का। तो अब मैं इसमें हरी इलायची का पाउडर डाल दूँगी और अच्छे से मिक्स कर दूँगी। साथ ही में बादाम, नारियल, किशमिश भी डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो ये देखिए मक्के के आटे के हलवे में मैंने बादाम, इलायची का पाउडर, किशमिश, नारियल की कतरन सब डाल करके अच्छे से मिक्स कर दिया और बहुत ही बढ़िया हमारा मक्के का आटे का हलवा दिखाई दे रहा है। आप कलर देख सकते हो कितना प्यारा आया है, उसमें नेचुरली येलो कलर कितना अच्छा दिखाई दे रहा है बिना किसी कलर डाले हुए। तो आप भी इस हलवे की रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। तो ये देखिए मक्के के आटे का गर्मा गर्म हलवा बनके तैयार है खाने के लिए। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए, मज़ा आ जाएगा खाने का। हम इसकी रोटी तो बना के खाते ही हैं सरसों के साग के साथ में। आप इसका हलवे की रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको पसंद आएगी। अगर आपको मेरे मक्के के आटे के हलवे की रेसिपी पसंद आई है तो आप मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। और मेरा चैनल अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब बटन के साथ में बेल आइकॉन को भी ज़रूर प्रेस करिए, जिससे मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल सके। मेरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।